तो दक्षिण भारत के प्रमुख राज्यों में से एक राज्य तेलंगाना में चौथे चरण में प्रदेश की सभी सत्रह लोकसभा सीटों पर मतदान होना है और इसी क्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भाजपा प्रत्याशियों के समर्थन में चुनावी रैली को संबोधित करने के लिए हैदराबाद आ रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी की रैली के प्रमुख संयोजक प्रेम सिंह राठौर से बात की हमारे संवाददाता ओपी यादव ने। क्या कुछ कहना है उनका, आपको सुनाते हैं।
लोकसभा चुनाव के चौथे चरण में देश के दस राज्यों की छियानवे लोकसभा सीटों पर चुनाव होना है। इन्हीं में से तेलंगाना की सत्रह लोकसभा सीटें हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर चुनावी रैली को संबोधित करने आ रहे हैं। क्या है यहां का सूरत हाल और चुनावी समीकरण, इसी विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है प्रधानमंत्री की रैली के मुख्य संयोजक प्रेम सिंह राठौर। प्रेम सिंह जी, तैयारियां कैसी चल रही है रैली की?
तैयारी बहुत जोरों से चल रही है। आप खुद देख रहे हो चारों तरफ कितना जोश उत्साह है। वैसे भी दक्षिण भारत के लोग प्रधानमंत्री जी के लिए और जो धर्म की राह पर चलता है उसके लिए अपने प्राण न्यौछावर करते हैं।
क्या क्या तैयारी आपने खास तौर पर की है? प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं, वो आप सभी को उद्बोधित करेंगे और उनका प्रेरणादायी उद्बोधन आप सभी को मिलेगा।
हम सबको मिलेगा। हमारी तैयारी से ज़्यादा इंटरनल तैयारी है। हमारे पास हर जिले में अपनी अपनी भाषा का स्टाइल और उनके सांस्कृतिक विभाग है।
अगर बात करें तेलंगाना में पूर्वांचल का एक मिनी समूह यहाँ रहता है, मारवाड़ी यहाँ रहते हैं, राजस्थानियों का समूह है, बहुत बड़ी आबादी है वोटर्स के रूप में, और उन सभी को साधने के लिए आपने लगातार न केवल प्रयास किए बल्कि घर घर तक कैंपेन भी किया, क्या कहेंगे?
देखिए, ये सच्ची बात है कि इसको हैदराबाद को मिनी इंडिया कहते हैं। हर भारत के हर कोने से लोग यहाँ आकर के बसते हैं, व्यापार करते हैं, काम धंधा करते हैं। अब तो काफ़ी I T विभाग में भी जुड़ गए हैं, तो इसमें बहुत अच्छा लगता है हम लोगों को। तो जो सरकार यहाँ अभी तक के आई, पिछले दिनों में कांग्रेस की रही या बी आर एस की रही या फिर कांग्रेस की आ गई, सिर्फ लूट करने का ही काम किया है। जनता को ठगना, कई जो है वायदे करना, कोई स्कीम बताना और करोड़ों रुपए गायब कर देना, गबन करने का ही काम किया है। हम आशा करते हैं कि भाजपा सरकार आएगी तो दक्षिण में एक नई रौनक आएगी, पूरा तेलंगाना नए तरीके से उत्साहपूर्वक तरक्की करेगा। हमारी डबल डिजिट के अंदर हमारी जो है यहाँ पर सीटें आएगी।
तो ये तो भारतीय जनता पार्टी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली के प्रमुख संयोजक प्रेम सिंह राठौर, जिनका मानना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के स्वागत के लिए न केवल के लिए बाद पलक पावड़े बिछाकर तैयार है, बल्कि रैली की पूरी तैयारियां हो चुकी है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का उद्बोधन सुनने के लिए हैदराबाद की जनता पूरी तरह से उत्साहित है। ओपी यादव।